नमस्कार मैं आशी दाजन कुमार और आप देख रहे हैं इनका बर जी हाँ सबको बेसबरी से जो इंतजार था कि बिग वस सीजन बाराय का अखिरकार बनर कौन बनेगा और वो अब बिग वस के घर से जो सुब खबर आ रही है वो यह है कि दीपका कक्कर सीजन बाराय की जीता चुनी गई है और ऐसे मों उनके फैंस में काफी खुशी का माहल है और आपको बता दे कि दीपका ककर और श्रीशंत आखिर में दो ऐसे फैनलिस्ट बज़े थे जिनके वीज जीत का मुकाबला जा रही था और श्रीशंत को पचार गर दीपका आगे निकल गई है बत वो लोगों को काफी पसंद आया तह दीपका जिस तरीके से अपने गेम प्लान को बनाती थी जोगों के साथ मिल्टी थी और घर के सथंता ये मानना था कि वो पूरी तरीके से खिल देती कि जो लोगों को अच्छी तरह नहीं लगता था बट दूसरी जो सबसे बड़ी बात थी कि दीपका जिस तरीके से गेम को खेली चंता को बहुत पसंद आया और उसी आदार पर आज वो सीजन बारा की बिनर बन चुकी है स्रीशन तो दीपका के रिस्ते के बारे में आपको बता दू कि कुछ लोगों का ये मानना था घर के कि इन दोने के रिस्ते काफी अच्छे नहीं है या फिर ये लोग फेक तरीके से अपने घर गेम को चलाने के लिए इन सब रिस्तों को बना रहे हैं लेकिन एक तरफ जहां स मेरे साथ भाई की तरह ही रहेंगे ऐसे में फिनायले के जब दोर आया वो घड़ी जब दौनों एक स्टेश पे खड़े थे फाइनल की ट्रॉफी के लिए और फाइनलिस्ट के एनॉंस्मेंट के लिए तो दैन श्रीशन के मन में कहीं ना कहीं ये खयाल था और उन्होंने कहा भी था कि अगर दीपका जीतती हैं तो उससे उनको कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि वह दीपका को अपनी भेहन की तरह मानते हैं हाला कि जो फिनाले में हार का दर्द था वह देखने को बन रहा था क्योंकि तीन महीने के लंबी सफर के बाद श्रीशन या फिनाली जिनकी पर क्या असर पड़ेगा लेकिन जो सबसे बड़ी खुशी की बाद यह है कि जो टीवी सीरियल में बहु का क्रदार निवाती थी सबकी चाहिती दीपका कर आखिरकार सीजन 12 की विनर बन चुकी है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो कमेंट करें ल कमदर आपसकार